हेलो एवरिवन, सिलाई फेशन में आपका स्वागत है आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ बहुती अमेजिंग इजी बूलन फ्लॉबर तो शुरू करते हम अपना आज का वीडियो ये मैंने इसके लिए बूलन ले रखा है अब हम शुरू करते हैं बहुत इजी तरीके से मैं आपको सिखाऊंगी हमें इसे राउंड राउंड गुमाना है आप देख सकते हैं जब हम इससे इतना गुमा लेंगे तो एक थोड़ी सी लंबाई के बाद इसकी कटिंग कर देंगे इससे हमारा बहुत ही ब्यूटिफुल फ्लॉबर तैयार होगा और बहुत इजीली बन भी जाता है यह हमने सुई में अपनी उन को डाल रखा है अब देखे अंदर की साइट से हमें निकालना है देखे इस तरह से हमें निकालना है और इसमें एक फंदा लगाना है तैयार होने के बाद बहुत ही ब्यूटिफुल फ्लॉबर बनेगा अब हम इसकी कटी कर देंगे जो हमारा एश्ट्रा धागा है अब इसे हम फिंगर से निकाल देंगे देखे इस तरह से कुछ हमारा ये तयार होगा इसी तरह हमें और भी बनाने है मैं आपको दोबारा से करके दिखाती हूँ ताकि आप लोगों की इसली समझ में आ जाए बहुत हलकी हाथ से हमें इसे अपनी फिंगर पर लिपेटना है फिर हमें एश्ट्रा उन काट देना है अब वही सेम प्रोसेस करना है इसे हमें सुई में डालना है सेम प्रोसेस करना है हमें याद रखी अगर आप लूज रखेंगी तभी आसानी से आपकी सुई जा पाएगी इसलिए तो इसको थोड़ा लूज रखना है ताकि हम एजली फंदे लगा सकें ये फ्लोबर तयार होनके बाद बहुत ही ब्यूटिफुल लगता है देखिए ये हमारा दूसरा भी तयार हो गया इसी तरह हमें फाइब तयार करने है फिर हम इसका फ्लोबर बनाएंगे ये उन को हमने धागे में ले रखा है उन को सुई में डाला है अब हमें इसका फ्लोबर तयार करना है इसी तरह हमें सारे जो हमने तयार किये हैं उनको एक एक करके डालना है पहले में फंदा लगाना है ताकि सारे रुके रहें देखिए इस तरह हमने सारे इसमें डाल दिये उनको पढ़ा है अब इसमें हम एक मोती अटेच करेंगे सेंटर में जिससे हमारे फ्लॉबर का लुक और ज़्यादा अच्छा लगेगा हमारे ये ब्यूटिफुल अमेजिंग फ्लॉबर तयार है आप देख सकते हैं ये तयार होने के बाद कितना ब्यूटिफुल लग रहा है और कितना इजली बन भी गया है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा शेयर करें अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू